हेलो दोस्तों आज आज एक्टीडी चैनल में आप सब भी लोगा स्वागत हैं आज हम टॉपिक जो है वस्तुएं करने के लिए और सिखने के लिए पढ़ेंगे और दोस्तों थियोरी के साथ साथ हम लोग साथ इंपॉर्टेंट कुस्टेंज को भी लगाएंगे दोस्तों अ जो शीट्र के इयवियोस पेपर में आपको 100 पसंट यहां से क्वेशन देखने को मिलेंगे अगर आप जो है ज्यां से समझ लेते हैं तो आप आने वाले क्वेशन को जै आसानी से कर पाएगे ठीके दोस्तों तो चलते हैं थियोरी के और और देखते हैं बहुतो हेड़ेंगे वर्षों करने के लिए और सिखने के लिए यह जो आप फिगर देख रहे हैं मसूर कलाकार विश्णू चिंचालकर इंदौर मतपरदेस जो कि इंदौर पहर के मतपरदेस राज के रहने वाले हैं यह क्या है सूखे पत्तों से बढ़ियां चित्र बनाते हैं जिसमें आप लोग देख रहे हैं पच्छी भी हैं अधि क्यों यह जित्र बने हुए जो सकता है इस प्रिकार से बनाने वाले ने मसूर कलाकार कौन हैं यह क्या है जोस्तों है ब्रेल लिप क्या है वो समझेंगे। लुवी ब्रेल जो थे फ्रांदेश के रहने वाले थे, जब वो तीन साल के थें, तब वो एक दिन अपने पिता जी के आज़ारों से खेल रहे थे हैं। वोता क्या है चैनक उनके एक नुकीले होजा से उनकी आँखों में च्योट लग जाती है और आखें घराव हो गई है इस करण से उन्हें आखों से दिखना बिल्कुल बंद हो गया है धाग वो अंद्य हो गया है तो कुकि उनकी पढ़ने में रूची थी तो उन्हें नहीं मानी और वो पढ़ने के लिए तरह तरह के तरकीवें सोचता रहा है आखिर कार उसने डोन गिलिया एक तरीका छोकर पढ़ने का जो है एक तरीका डोन लिया जीसे ब्रेल लीपी के नाम से भी जाना क्या इस तरह की जो लीपी होती है दोस्तों वो मोटे कागट पर उबरे हुए बिंद्व बने होते हैं और उबरे होने के करण इन्हें छोकर दोस्तों पर अधारित होती हैं जैसे हैं आप लोग देख पा रहे हैं यह six point मैं है एक अच्छार के नीचे जो है six point बने होएं और लीपी जो है छे विन मों पर अधारित होती है आज कल जो है ब्रेल में नैने परिवर्चन हुए है इससे इसे पढ़ना लिखना और भी आस अप जो ब्रेल लीपी है, कंप्यूटर दौरा लिखी जा सकती है। दोफ्तों इनके नाम से ब्रेल लीपी दिवस भी मनाया जाता है यह कम मनाया जाता है इसको कमेंट बॉक पर लिखकर आप लोग भेले। इसमें पॉइंट है लोएगा भारिया जो है तैरता है लेकिन जो हलकी सुई है पानी में डूब जाती है जो तो यह जो है आकमडीट का एक सिद्धान्थ है उसके अमसार कोई वस्त कैसे तैरेगी और कैसे नहीं तैरेगी कब तैरेगी कब डूब जाएगी यह बताया है जब किसी भी वस्त को पूड या आंसी में दोब देती है तो वह अगर नहीं विस्तापरिट करती है जल को वह पानी में डूब दठाए गया पानी का भार जो होता है वो जहाज के बराबर होता है इसलिये जो है जहाज depende तैंगर जब कि जो सी होती है इसलिये जो है जिस्टे थे आप कभी जी दठा होगा दोथो एक्दम से कभी कभी जो नहाते हो चोड़ जाता है और वो भी यही आर्गमडी का सिद्धांद होता है कि जब पानी में सावन डूब जाता है वो अपने भार के वारवर जल्ब को विस्तापित नहीं कर पाता है यानि हटा नहीं पाता है इसलिए वो डूब जाता है दोसों हेडिंग है मिर्स सागर वैसे तो सभी सागरों के पानी में नमक होता है लेकिन मिर्स सागर जो है दुनिया का सबसे नमकीन सागर है दुनिया का सबसे नमकीन सागर जो है मिर्स सागर है इतना नमकीन है कि एक लीटर पानी में तीन सु ग्राम नमक होता है और इसको ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो खारे जल का जो घनत होता है वो साधारण जल के घनतों से कम होता है इसलिए इसमें जो है मनुष्ट जो है आराम से तैरता रहता है दोस्तों हेडिंग है डांडी आत्रा डांडी आत्रा यह जो घटना है 1930 इस्वी की है और भारत की आजादी से पहले की यह घटना है भारत जब हमारा देश जो भारत है वो आजाद नहीं हुआ था तब कि यह घटना है अंग्रेजों ने आम लोगों को नमक बनाने से रोग लगा दी और उपर से नमक बनाने पर रोग तो लगाई ही लगाई और उपर से इस पर टेक्स भी लगा दिया टेक्स लगा दिया और कानून इस कानून से लोग जो है अपने गहर में इस्तिमाल के लिए जो है नमक नह पड़ता था इस बात से लोग बहुत नाराथ थी बहुत उनके अंदर आक्रोग भरा हुआ था फिर गांधी जी का कहना था जो चीज हमें कुद्रत ने दी है उसे बनाने में बंदिस कैसी और फिर उन्होंने क्या किया लोगों के साथ मिलकर कुजरात राज के एहमदाबांग से डांडी के समुद्र तट तक जो है एक लंबी यात्रा की और इस गलत कानून को तोड़ांग दोफतों जो नमक बनाते हैं कैसे बनाते हैं यह जानते हैं समुद्र के पानी को क्या करते हैं जमीन पर क्यारियों की तरह बनाया गए गटों में भर दिया जाता है और जब ध दूब जादा होती है तो दूब में क्या होता है पानी सूप जाता है यह कह सकते हैं कि पानी का वास्पी करण हो जाता है उसके बाद जो है नमक के ढेर वहीं रह जाते हैं ठीगे दोस्तों जल या द्रव का वास्प में परिवर्थन जो होता है वो वास्पी करण कहलाता है जल का वास्पी करण कब अधिक होता है उसको हम पॉइंट वाइस समझेगे पहला है point अधिक ताप हो यानि जब temperature जब अधिक होता है तब जल का वास्पी करण जो है अधिक होगा दूसरा point है द्रोग की सता का फैलाओ अधिक होने पर जो है वास्पी करण अधिक होगा या कह सकते हैं कि जब द्रुग के च्छित फल या एरिया जब ज़्यादा होता है तो भी वास्पी करण उसका अधिक होता है जैसे एक बाल्टी में पानी भलें और एक मग में पानी भलें और दोनों को धोब में रख दें तो वास्पी करण जो होगा सत से जल्दी वो बाल्टी का होगा और मग का उसकी अपेच्छा कम होगा नेक्ट पॉइंट है वर्सा के दिन की अपेश्चा जब वर्सा होती है उसकी अपेश्चा सुस्क के दिन में जब सुस्क मौसम होता है तब वास्पी करण अधिक होता है वायू की गति तेज होने पर जब वायू जो है तेज चलती है यह गति तेज होती है तब भी वास्पी करण जो होता है, जल का अजब होता है, ठीक है दोस्तों? दोस्तों हेडिक है मदवाक्खी परन या एक सच्छी कहानी है अनीता को सुभा कि जो बड़े संगर्स करने के उसको पाहाई करने का मौका मिलता है और ये एक चमकता सितारा या गर्थ इस्टार के नाम से जानी जाती है चमकते सितारे उन साधारा लड़कियों की असाधारा कानिया है जिन्होंने स्कूल जाकर अपनी जिन्दगी बदल दी है अनीता कुस्वा जो है वो मुझपर पूर जिले की मुझपर पूर जिला है जो बोचाहा गाउं में रहती है और ये जो जिला है वो बिहार में है इनके पिता जी और माता जी और दो छोटे भाई है ये कालेज में पढ़ती है और स्कूल के बच्चों को भी पढ़ाती है और इनका जो काम है वो मदमक्खी पालने का क लीची के पेड़ पायाते हैं और जो लीची के जो फूल है मदमक्यों को अच्छे लगते हैं इसलिए यहां पर मदमक्यों को पालकर सहद बनाने का जो काम होता है वो किया जाता है इन्होंने भी सोचा कि भाई मदमक्य का काम किया जाए और फिर इन्होंने सरकारी कोर्स में भाग लेने वाली अकेली लग्की थी जिनकों ट्रेनिंग के दौरान मालूम पड़ा कि अक्टूबर से दिसंबर तक का जो समय होता है मदमक्हियों के अंडे देने का समय होता है सबसे अच्छा समय का सबसे अच्छा समय का सबसे अच्छा समय होता है तो अक्टोबर से दिसम्बर च्छत्ते में कि रानी मक्ही होता है च्छते में बहुत सारी काम करने वाली मक्हियां होती है यानि जो ज़्यादा काम करती है वो मक्हियां होती है यह दिन भर काम करती है सहथ के लिए फूलू का रस डूनती है जब किसी मक्ही को रस मिल जाता है तो वह एक तरह का डांस करने लगती है नाचने लगती है, जब कोई की success मिल जाती है, तो जैसे हम लोग नाचने लगते हैं, या हम लोग सरकारी नौगरी मिल गए, यूपिटेट पास करके, तो कितना अच्छा लगता है, वैसे इनको भी मक्खी को जब रस मिल जाता है, तो एक तरहें का नाच करती हैं, उस से क्या होता है, दूसरी मक्खियों को पता चल जाता है, कि रस कहां है, वे रस जिससे क्या बनाती है, सहट बनाती है, छट्ता बनाने का काम भी इनहीं का होता है, मन्मक्खियों का ही छट्ता बनाने का काम होता है, और बच्चों को पालना भी, कितने जिम्मेदारी होती हैं यह लो और नर जो हैं वो मख्षी जो है छत्य के लिए कुछ खास काम नहीं करते हैं आराम से बैठे रहते हैं ठीक है तो इस पॉइंट को ध्यान रखना कि जब किसी भी मदमक्षी को सहद मिल जाता है तो क्या करती है एक तरह का खास नाच जित्त करती है इससे दूसरी मख्यों को प एक 가장 important point है पोइंट है दूस्तों उतरांचल में पाण्हों के बीच में एक हैसी जगह है जहाँ फूल ही फूल होते हैं यह फूलों की घाटी कहलाती है उत्रांचल या उत्राखंड के वाद कि जारी दो पो जहां पाणों की भी फूल ही फूल होते हैं, इन्हें फूलों की घाटि कहाजाता है, या वैली अफ्लावर के नाम से भी जाना जाता है. कर्णम मल्ले सरी कर्णम मल्ले सरी जो है एक वेट लिप्टर है और ये दोस्तों जो है वो आंध पदेश की रहने वाली है जिनके पापा जो है यानि फादर पुलिस में हावालदार है ये बारा साल की जब थी शवी से ये वजन उठाने का अभ्यास करने लगी थी और अब व यह कह सकते हैं कि एक कुंटल 30 किलोग्राम का वजन उठा लेती है कर्णम ने भारत के बहार जो है 39 मेडल लीते हैं और इनकी चार मेहने भी जो है रोज वजन उठाने का अभ्यास करते हैं दोस्तों यह ध्यान रखिएगा कि यह कर्णम मल्ले सरी है वो आंध प्रदेश रा और 130 किलोग्राम का वजन उठा लेती है तो यह पॉइंट इंपॉर्टेंट है और यहां से कई अभाव क्वेक्शन बने हुए है तो इसका स्क्रीन सॉट ले लेगी है क्योंकि पेपर के दृष्टी से यह बहुत महत्वोड है यह दोस्तों पॉइंट है यहां दिखाएग जिला है वो बहुत पुरानी चित्कला है यह मद्वनी चित्कला के नाम से जानी जाती है क्योंकि बिहार में बिहार राज में जो है मद्वनी नाम का एक जिला है इस कारण यह जो है मद्वनी में नाम से जानी जाती है यह तेवहारों यह तेवहार जब कोई हो और खुसी ह खुशी के मौके पर वहां के घर की दिवारों जो घर की दिवारे होती हैं वहां पर और आंगन में इस तरह के जो हैं चित्र बनाये जाते हैं यह चित्र जो हैं पीसे हुए चावल के घोल में यह चावल पीस लिया जाता है और उसका घोल बनाया जाता है उसमें रंग मिला दिया जाता है रंग मिला कर बनाय जाते हैं ये दोस्तों ये रंग भी खास तरह के होते हैं इन्हें बनाने के लिए नील, हल्दी, फूल, पेड़ के रंग जो हैं इनका इस्तमाल किया जाता है ये जो चित्र होते हैं इसमें इनसान होते हैं जानवार, पेड़, फूल, पच्छी और मचलियां आदी जो हैं अनकई जीवजन्त जो हैं के साथ इसमें बनाया जाता है इसमें question पोच लेता है जो मनी जो है चित्रकला जो है वो कहां की है तो option में यह आपको मिलागा है बिहाराज की है या और कोई और संद्य देगा इसमें 4 और संद्य होते हैं इसे question put up कर लेते हैं या पोच लेते हैं जो मनी जो चित्रकला है वो कैसे बनाई जाती है या पीसे हुए चावल के गोल में रंग मिलाकर बनाए जाते हैं दोस्तों यह कई बार question यहां से भी आये हुए है तो इसका इत्र के लिए मसूर है किसके लिए मसूर है इत्र के लिए मसूर है यहां पर पास के इलाकों में ट्रकों से भार कर फूल लायाते हैं फिर इनसे जो है इत्र गुलाब जल और केवड़ा तयार किया जाता है यानि कन्नोच जिलों का जो जिला है वो इत्र के लिए प्रसित है या इत्रों का सहर जो है कन्नौद जिला को कहा जाता है नेऍसट मैंट है दोस्तों देरा गाजीखान है देरा गाजीखान जो है पहले भारत में था लेकिन जब भारत और पाकिस्तान का अमबट वारा хот पाकिस्तान में केश्से में चला गया हरियाना के सोहाना गाउं में मिट्टी में गोवर मिलाकर यानि जो मिट्टी होती है उसमें गोवर मिलाकर जमीन पर लिपाई की जाती है ताकि वहाँ पर कीड़े ना लगें यानि कीड़े ना लगें इसके लिए मिट्टी में गोवर मि प्रियोग की जाती हैं बस्वा नाम का किसान है करनाटक करनाटक राजी के बैल वन का गवह में रहता है बस्वा के इलाके में तो खूटी खूटी की तरह खेट की मिट्टी को नरब करते हैं यानि खूटी से तो है खेट की मिट्टी को नरब करते हैं यहां पर जो खेटी का उनर होता है कि जो खेट में प्याज के जो बीज होते हैं उनको बोने के लिए बैल के माद्धम से कुरिगे जो हल बोलते हैं को खीटते जाएंगे और जो है इसके पीछे पीछे जो है बीच डालते जाएंगे यानि जहाँ पर बैल जो कुरियों खीटते हैं वहाँ पर जगे मिलती जाती है वहाँ पर क्या करते हैं पीच डालते जाते हैं प्याज के ठीके तो तुम और इलगे नाम का सब्द है जो करनाटक की भासा में करना होते हैं प्याज कि पौधन से अलग कर लिया जाते हैं कनांटक राज के वूल गुंडी होल गुंडी गाओं के जो लोग हैं पानी की जो कमी है यादत पढ गई क्योंकि दोस्तों यहां पर बारिस के दिनों में पानी रहता है जब बारिस होती है तभी यहां पर पानी रहता है और यहां पर तीन सालों से बारिस ही नहीं तो सूखा पड़ गया अब जब सूखा पड़ गया तो ना खेती होगी और ना वहां पर पहिने के लिए पानी होग और नहीं जन्वरों के लिए PA lady who किया होगा वहां के लोग जो है उसको गाओं को छोड़ कर सहर की और प्रायन करेंगे बच्चे भी जो है स्कूल छोड़कर बड़ों के साथ उनको जाना बड़ रहे हैं तो इसके लिए क्या है पानी की वर्षता के लिए गाओं के लोग मिलते हैं और गाओं की पंचायद जो है बहुत परेसान थी वह एक लोग सब लोग जो है इसके बारे में बात करते हैं और इस गाओं की जो एक पंचायद जो है बहुत खास बात यह होती है कि पंचायद में जो है बड़ों के साथ यह जो बड़े हैं बड़े बज़ुर्ग के हुआ हैं उनके साथ जो है बच्चे भी होते हैं और बड़े और बच्चे मिलका जो है पानी का जो है इंतजाम करते हैं और बच्चों की इस पंचायत का नाम जो है भीमा संग कहलाता है दोस्तों यह ध्या आबो धावी एक जो है रेगिस्तानी इलाका है यहाँ पर रेथ ही रेथ पाई जाती है यहाँ पर रेथ के पहाड़ भी होते हैं पहाड़ दिखाए जेते हैं इसलिए इसे रेथ का टीला भी कहते हैं रहतीली जमीन के नीके जो रहतीली जमीन होती है उसके नीके तेल होता है इसलिए पेट्रॉल जो होता है वो आसानी से यहाँ मिल जाता है यहाँ पेट्रॉल जो है पानी से सस्ता है पानी से सस्ता जो है पेट्रॉल है यहाँ सिर्फ जो है खजूर के जो पेड़ पाय जाते ह है अरिवी बासा में यहां की बाँसा जो है वो अर e बासा में रुपे को बोलते हैं यानि याकी मुद्रा है वो ब्रहूने की वह से यहां के लोग है फिले डाले सूति कपड़े पहनते हैं और एयर कंडीशनर ऑल Ray का ग Karma करते हैं कि हाँ दोस्तों गर्मी बहुत होती है और आप लोगों ने देखा भी होगा कि इसमें प्रिम कार्थ है साथ रंग यह जो हैं भारती नो सेना में एक डॉक्टर हैं और नो सेना इस समुद्री जहाद पर काम करने वाली गिनी चुनी महिलाओं में से एक हैं यह पहली महिला हैं जिनों ने एक पूरी परेट की कमान समा ली है किसी भी सेना में यह बहुत बड़ी बात मानी जाती है वाहिदा जो है थाना मंडी थाना मंडी नाम की एक बहुत से फोटे गाओं से हैं, और यह जो गाओं है, वो जम्मू कश्मीर, राज के रजाएली जिले में हैं वाहिदा बताती हैं कि जब यह परेड होती है, उनके पीछे चार टुकड़ियां चलती है और पूरी परेड में 36 जो हैं नर्देत देने होते हैं निर्देश इतनी जोर से देने होते हैं कि सबसे पहले, सबसे पीछे वाली टुकडी के जो लोग भी हैं सुन पाएं जो पीछे की एक टुकडी होती है, पीछे वाली टुकडी वो लोग भी सुन पाएं देखने वालों तक भी आवाज सुने, जो देख रहे हैं वो भी आवाज सुने, जो मैदान के दूसरी तरफ बैठते हैं, उनको भी आवाज सुनाई देनी चाहिए, ठीके दोस्तों, यह पॉइंट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको स्क्रीन सॉट ले लिजेगा, पॉइंट है दोस्तों, नाग गुंफन, ऐसे डिजाइन रंगोली, जो हैं, ऐसे डिजाइन रंगोली जो होती है, वो कड़ाई और दिवारों को सजाने के लिए, जो हैं, सौरा अश्ट्र, गुजरात और दच्छड बारत में प्रियोग किये जाते हैं, नाग गुंफन जो ह दोस्तों, इसमें कुछ खाने के चीज़े दिये हुए हैं, जो दूसरे तरफ उन्हें एक-दो दिन तक खराब होने से बचाने के लिए कुछ घरे लूप आए पर दिये हुए हैं, देखते हैं इसको, यह चीज़े हैं और दूसरी तरफ घरे लूप है हैं, दूद, दूद ताकि जो चावल में है इसमेल ना है हरा धनिया हरा धनिया को गीले कपड़ कपड़े में लपेट कर रखते हैं ताकि वो सूखे नहीं याज लेसुन फुले में रखते हैं ताकि उनको नवी से बचाया जा सकूना पॉइंट है दोफ्तों सीशियों में अचार रखने से पहले सीशियों को दोफ में सुखाया जाता है क्यों ऐसा क्यों किया जाता है अगर किसी सीशियों में थोड़ा सा पानी रह जाए या नवी नहीं रह जाए तो क्या होगा दोफ्तों सीशियों को दोफ में इसलिए सिखाया जाता है ताकि वह नमी जो है सिसियों की खतम हो जाये और अगर उसमें नमी रह जाती है तो फकुन पढ़ने का डर रहता है दूसरे पैंट है आम को पूरे साल चलाने के लिए यानि आम को संदस्च्p करने के लिए पूरे साल चलाने के लिए उसका क्या भना जाता है आम पापर्ड मामडी तैंट्रा बोलते ह kयक्त न ralli नि नि बरणा सकते हैं ट्क रस्ट ये जो हैं दोस्तों एक खाथ सम्दच्छड का उधारण हैं जिनके मार्द्यम से हम क्या करते हैं किसी भी चीज को बना कर महिनों या सालों तक रख सकते हैं दोस्तों हड़ें है अल्विरूनी की नज़त से यह हजास साल से बिजादा सल पहले एक यात्री भारत आये थे इनका नाम जो अल्विरूनी था अल्विरूनी जी देश से आये थे आज कल हम जो लोग हैं वो उद्वेकिस्तान कहते हैं अल्विरूनी ने बहुत ही बारी कुछी से चीजों और जगों जो चीज सी बस्तों थी और प्लेश से उनको देखा और उनके बारे में इनों ने लिखा में खासथ वे जो उन्हें अपने देश से इलग इनके देश में नहीं थी हैं और उनके बारे मेशंहने description क्या बतार अवश बड़े हैं क्या किया वे समय के । फुर्पंद्य यहां के लोग जो है तालाब बनाने में इन्होंने यह लिखा अगर हमारे देश के लोग इन्हें देखेंगे तो हैरान ही रह जाएंगे बहुत बड़े-बड़े भारी पत्तरों के लोहे के कुंडों और सर्यों से जोड़कर ताला के चारो तरफ जो हैं चबुत्रे बनाये जाते हैं इन चबुत्रों के बीच में क्या है उपर से नीचे तरने और चणे के लिए बारे मैं ने बताया और उसकी बनावट कैसी हैं इतना उतलब आसान है चणना और और बदाया कि भीड़ भी वहां पर नहीं लगती है और कोई परेजानी भी नहीं होती है दोस्तों यह टिकट का वाक्या है यह जो टिकट है 1973 में छपी थी जब उनके जन्म के 1000 साल पूरे हुए थी गजंदेथ के दुस्तों पॉइंट है बुन-बुन की कीमत राजस्तान में झैसल-मेर एक राजस्तान रहां चैसल-मेर को छोड़ दिया जाए यहां की बहुत इलाके हैं वहां पे सिर्दस बाराजी नहीं बारिस का पानी रहता है कि दोस्तों इसको ध्यान दखेंगा यह important point है यहां से भी question बने हुआ हुआ सुटिजर लेंड में सुटिजर लेंड की बात की जा रही है जो वैलक्रो का जो आइडिया आया है कैसे आया है यहां जो गटना है 1948 की है जो जो जॉर्ज मेस्टरल क्या थे अपने कुट्टे के साथ वह एक दिन घूमने गये और उन्होंने पाया कि उन दोनों पर भी चिपक हुए हैं चुट्टे पर और उन पर तो इन वीजों को उन्होंने अपने कपड़ों पर चिपका कर देखा वह हैरान रह गये और जट से एक माइक्रो इस्टोप उन्होंने निकाल लिया वीजों को बारिखी से देखने के लिए वीजों में छोटे-छोटे हूक थे इनकी मैस्टर को आइडिया आया और उनके मन में जो है वेल्क्रो बनाने का विचारव वेल्क्रो से दोनों सतय चिपक जाती हैं और खुलने पर चर चर की आवाज होती है और हम लोग भी जो है दोस्तों जैसे बैग में लगा होता है ना बड़ी मज़ा आती है हम लोग को बार- जो स्विट्गर लेंड में वेल्क्रो का जो आया वो कब आया वो 1948 में किसके मन में आया जो और में में यह पॉइंट दोस्तों ध्यान लगए दोस्तों पॉइंट है तरूल भारस संग नाम की एक संगता है इनको दड़की माई ने बनाया है दोस्तों कुश्चन यहां से भ ले लेजिए यह जो हैं दड़की माई हैं राजस्तान के जो अलवर जिले के गाउं में रहती हैं इस गाउं की ओर्तों का जो पूरा समय होता है वो घर के कामों और जनवरों की देख बाल में चला जाता है कभी कभी तो जनवरों के लिए कुश्चन से पाई खीटने में पूरी रात लग जाती थी जब कर्मियों में कुश्चन भी शूख जाते थे गवह जो हुए च्छोड़ना पड़ दड़की माई ने क्या किया पहल की और लोह ने क्या किया संस्ता के साथ मिलकर तालाब बना लिए यानि दड़की माई ने जब पहल किया कि भई ऐसा नहीं है जब लोग जो है सुखा पढ़ जाता है लोग ठोड़के चले जाते हैं तो ऐसा किया जाए कि भई एक ताला बना लिया जाए ताला बना लेंगे तो इससे क्या होगा जानवरों को चारे पानी कोई कमी नहीं होगी है और जब जारा पानी मिलेगा तो ज्यादा दूद देंगे यानि यह कह सकते हैं कि तरूर बारसंग ने जो काम किया वो दड़की माई के एक संस्ता के रूब में काम किया और इन्हों ने जीलों का जो है पुना निर्मान किया ठीक है दोस्तों दोस्तों पॉइंट है पुनीता के मौले में जो थे पहले दो पुराने कोई हुए करते थे और दादी माँ उनकी बताती है कि लगबग जो पंदरा से 20 साल पहले था उनमें पानी नहीं था वहां सुखने की क्या वज़ा है इनको इन पॉइंट से समझते हैं कई जगे जो ह पर हो रहा है कि पानी का वाटर लेवल एक कम हो रहीं इस से ब्त रखिस्ता उलाब जिनमें बारिद में पानी खट्टा होता था हम नहीं रहने वहां भी भी इस वजह सी लूँए में पानी क्योंकि तालोगों का पाणी जो था जब झाली खाली होते तो वहां पेड़ों के आसपास और पार्क में भी जो है पार्क बने हैं पेड़ बने हैं आसपास के वहां जो है सीमेट से पक्का कर दिया गया है इस वज़े से पानी वहां पर रुक नहीं पाता है और नालियों के मात्यम से जो बैय कर चला जाता है जो पेड़ों के आसपास चमीन को किसी कर दिया है सीमेंट से पक्का कर दिया है इससे पानी जो है नालियों के मात्यम से बैय कर दोसी जगे चला जाता है यह कारण है कि जो पुएं है हमा है अनेमिया रोग होता है इसके उप्चार के लिए गुड आवला और हरे अत्यदार सब्जियों की जरूरत होती है तो यह पॉइंट Infant है कई लाट इसका स्क्रीनिये लेडिले गेगा मलेरिया और है तो मलेज्या की होती है मलेज्या की दाई बहुत पूराने समय सिंकोना के पेड़ चाल सह को बनांड पहले तो लोग जो है छाल को उबाल लेते थे और चान कर इसका इस्तमाल करते थे लेकिन अब यह जो है छाल से दवाई बनाते हैं मलेरिया की दवाई बनती है मैंड में आप अपने फिट कर लिए दोस्तों point है malariya, malariya heading है मादा एनफली मच्छर के काणे से होता है इससे क्या होता है रोग्य को सर्धी और शिर्दज के साथ-स बार-बार बुखार आता है मलेरिया से दोसरे heading है दोस्तों डेंगू डेंगू जो होता है एंडेस मच्छर या टाइगर मच्छर के काटने से होता है डेंगू के बुखार में रोगी को ठंड लगने के साथ तेज बुखार भी आता है और सरीर पर जो हैं लाल चकत्ते हो जाते हैं और जोडों में जो है वो दरदर बना रहता है इसमें ठंड लगती है यह ध्याने खेएगा दोस्तों यहां से कई बार कुर्शन पोटाप हो रहे हैं तो हेटिंग है चिकन गुनिया यह रोब जो है विशाण वायृस द्वार्य अड्डी cooler कंट इसमें काते हैं इससे क्या होता है रोगी कुर। चुपवलों में दर्द होता है के उख़ा रहे तैज भुखार आता है सिर्दर्द सकान जोडों में सुजन सारीर salty पर शकत्ते पर तैना किया है तूँतों आज पास जो है पानी जमा न होने दे और गढ़्धे जो बने हैं उनको आप भढ़ दो, पानी नहीं जमा होने देना है और गढ़्धे जो हैं उनको भढ़ देना है, पानी के जो बढ़तन हैं, टंकी हैं, पूलर हैं, उनको साब रखें और हर हफ्ते उनको उखाना है, कालाबों में मचलियां छोड़ दें, ताकि की वह क्या है मच्छर के लारवे को खा लें मच्छर दानी का इस्तमाल करें ताकि मच्छर आपकोडना प्धाएं चमे हुए पाणी में में मिढटी का तेल रख दें और मिढटी का तेल का हं और एंको ओक्षा नहीं मिल पाती जिस से मच्छर पनप नहीं पाती है है। लिए दोस्तों मत्रम पॉइंट है िहां मच्छर के पेट की कहानी वैज्ञानिक की जुगानी उम्सन날 य०ुशुत है बता है की मलेरिया मक्छर से फेलता है यह रोनोल्ड रॉस है। रोनौल्ड रोस जो हैं इन्होंने सो साल पहले एक वेग्यानिक थे इन्होंने पता लगा है कि जो मलेरिया जो होता है वो मच्छर से पहलता है और इनका जो रंग है बुरा है और पंक जैसे छेटदार होते हैं रोनौल्ड रोस को इसी खोज के लिए 1902 में किस्था के छेतर में बड़ा पुरुषकार मिला जिसको नोबल पुरुषकार काया था है दोस्तों ये दियान रखेगा कि किस्था में मिला तो 1902 में किस्था के छेतर में इनको नोबल पुरुषकार दिया गया है ठीक है दोस्तों दोस्तों पॉइंट है गड़वाल गड़वाल के नाकुरी गाओं नाकुरी गाओं है गड़वाल में की रहने वाली हैं बच्छेंदरीपाल यह उनके बच्छपन की गटना है यह क्या है कि बड़े होकर इन्होंने नहरू इंस्टिटुट आप यह उनके पहाड पर चलने के ट्रेनिंग ली और उन्हें गाइट करने वाले थे उनके खुया की ट्रेंडियर मेरा किसीनियर-च्छ ini यह मैंचजान को पढ़ाने पर चलने के लिए भी जूह है मैलाओं को रहाए पर चलने के और लिए यह दिया करती है, 1984 की इवाद है दोस्तों, कि बच्षंद्री को माउंट एवरेस्ट पर चानने के लिए चुना गया है, 1984 में, 1984 में, बच्षंद्री ने क्या किया, दिन में, एक बच्षंद्री पाल ने क्या किया, जो कि नैपाल में नैपाले नाम है, नैपाले नाम है माउंट एवरेस्ट का तागर माथा पर जो है कदम रख रहा है, और करीब यह 43 मिनट तक जो है वो दुनिया की सबसे चोटी, उची चोटी पर रही है, इसके साथ ही बच्षंद्री पाल ने भारत की पहली महिला बन गई, और संसार की पांच्वी ऐसी महिला बन गई, जो नहीं ने माउंट एवरेस्ट पर कदम रख रहा है, दोस्तों यह ध्यान अखिये गया, कि किस सन में, 23 में 1984 को रखा, और यह भारत की प्रुसम महिला है, बच्षंद्री पाल जो 1984 में माउंट एवरेस्ट, नेपाली सागर माथा पर चड़ी है, और यह जो माउंट एवरेस्ट कहा है, वो नेपाल में है, यह ध्यान अखियेगा, क्योंकि यहां से कुश्चन बने हुए नहीं, दोस्तों, हेडिंग है, नहरु इंस्टिट्यूट अब माउंटिनेरिंग उत्तरकासी, ग्रुब नमबर साथ की बात की जा रही हैं, दोस्तों, यह इसकी जो लीडर है, वो संगीता में है, और इसमें जो है, असम, मडिपूर, मिजोरम और मेगाले, नागाले अंडाजों क की लड़कियां सामिल हैं, और संगीता में हम जो है, वो अकेली केंदरी विद्धेले की एक टीचर हैं, जो इस ग्रुब नमबर साथ की लीडर भी है, इनमें बताएगा कि एक बड़ी जिम्मेदारी होती है, एक ग्रुब लीडर की, उसको समझते हैं रोतों, इसमें क्या ह जो लोग होते हैं, उनका सामान उठाने में मदद करना, एक लीडर की जिम्मेदारी होती ही ग्रुब लीडर की, पूरे ग्रुप के आंगे बढ़ जानेहे जब पूरा ग्रुप जो आंगे बढ़ जाएगा तभी ग्रुप लीडर बढ़ेगा, ठीक है दोबस्तों, यह पeur पूट अप हुए हैं कुश्चन जो चल ना पाया उसे हाथ पकड़ कर चढ़ाना यानि जो चढ़ नहीं पा रहा है उसकी साहता करना और हाथ पकड़ कर चढ़ाना रुकने के लिए जगह भी ढोड़नी है अगर कहीं पर कोई दिक्कत हो रही है तो रुकने के लिए जगह ढो तो उसके बारे में भी उसी को गुरूप लीडर वाल के बंदे को सोचना है और सबसे बड़ी बात तो यह थी कि गुरूप के किसी भी सदस्य अगर गलती हो जाए तो हचते हुए सजा भुगतने के लिए तयार रहे है ना हटेंगें दोस्तों जर्म नजीपार की रोज की तरह हैं सभी गुनाहते में सुबहें बिटमेंसी और आयरन की गोलियों के साथ गरम गरम चौकलेट वाला दोन मिला है यह इसलिए दिया गया कि ठंड से बचाओ सके और ज्याज़ा सकती यह ठंड से बचाओ और ज्याज़ा स यह लिए जो है विटमेंसी और आयरन की कौलियों के साथ गरम गरम चौकलेट वाला दोत भी मिला है तो प्रवतार रोवाड की बासा में रैफलिंग बोलते हैं यानि चटान से नीचे बासा में रैफलिंग नहां जाता है दोस्तो गोल कॉंडा है यह जो है दच्छट भारत में हैदरावाद नगर से पांच मिल दूर पश्चिम जिसा में एक धर्ष्ट नगर वा दूर्ग है कुतुप साई सुन्तानों ने सन 1518 से लेकिए 1687 स्वी तक जो है राज किया यहां जो दिवारे हैं कहीं कहीं गोलाई से आंगे निकली हैं जिसे बुर्ज कहते हैं बुर्ज दिवार से ज्यादा उचे हैं जो दिवारे बनी हैं वो उनसे ज्यादा उचे हैं इस किल्ले की जो बहरी दिवारों में 87 बोल जायं जो मोटी दिवारें लंबा चोडा गेट भी इसमें लगा Europy यह जुअ कि मुशी नदी जो है रवाद दुरके दच्छड में थी मुशी नदी जो है रवाद में बहती है। फ्यहत्यों कि दोस्तों हड़ेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंगेंग जो लोग थे वो कांसे की चीजों का प्रयोग करते थे वो हजारों साल पहले करते थे के आप दी यह सोच कर हैरान होती कि कहरी खानों में से तामभा और टीन कैसे निकालते ओंगे और कैसे पिगलाते हुम गे खने का मतलब यह आप छे कान से का है वो पिखलागर तामे और टेन को पिखलागर बनाए है और यह मोस्ट इंपोर्टेंट प्वाइंट है यह कई बार कुश्चन रिबीट हुआ है इसको ध्यान खिएगा दोख्तों दोख्तों यह सुनीता विलियम्द की कानी है सुनीता विलियम्द जो है प्रत्वी से जो 360 किलो मेटर दूर स्पेस से भी आनि अंत्रिच पर जाती है और वहां बताती है कि जो प्रत्वी है समधर है वो कैसे दिखते हैं और इसको समयते हैं दो तो लकीरे आखिर कहा है है स्पेस्वी की खड़की से प्रच्वी को देखकर जहा कर जो है स्पेस्वी की खड़की से जहा कर बोलती है सुनीता विलियम कि प्रच्वी जो है बहुत ही अद्बुत और सुन्दर दिखती है इतनी सुन्दर कि उसको घंटों तक नियारते रहो यानि देखते ही रहो इतनी प्रिष्वी सुनदा रहती हैं अन्तरिश से प्रिष्वी की गुलाई को साब दिखती है वह बिल्कुछ शाब दिखती है यह बता है पहला जो पॉइंट है हम एक जगे टिक कर तो बैठ ही नहीं सकते हैं यान में एक जगे से दूसरी जगे तैरते हुए पहुचते हैं चैलार नहीं होधा में बुलबुलो की तरहर वुधा अधर उदर उड़ता परता है यह पानी कि रों में जैय已经 हाद मूँ दोने के लिए हम तैटते हुए बुलुलों को पकड़ कर कपड़ा अगीला करते हैं, यह इसके हमाद में क्या करते हैं, कपड़ा अगीला करते हैं और हाद मूँ साप करते हैं, वहाँ खाना भी अजब तरीके से खाना पड़ता है, सबसे ज़्यादा जो मज़ा त और उड़ते हुए खाने के पैक्टो को पगड़ते हैं और दोस्तों बताते हैं कि अंत्रिक में जो है इन्हें कंगी करने की जरूरत नहीं पड़ती हैं इनके बाल हमेंसे खड़े ही रहते हैं आपे चलना पाना हर समय तैठते रहना और हर काम अलग तरीके से करना यह सब करन करने की आदर डालना आजान नहीं होता है एक जगे के टिकर काम करना हो तो अपने आपको बेल्ट से बादना पड़ता है कागज को भी ऐसे नहीं चोर सकते हैं उससे भी दीवार के साथ बांद कर रखना पड़ता है अंत्रित्मे रहना इनको बहुत ही मजाता है लेकिन वह प्रत्वी के गुत्वगर्षर बल का एक बटा छहए बाग होता है इसलिए चंद्रवाइप पर किसी विवस्त का जो भार है यानि किसी विवस्त का जो भार होता है वो कम होता है परन्तु ध्यान खिएगा दोख्तों द्रम्मान जो है अपरिवर्थित गहता है अगर प्रत्वी पर द्रम्मान जो है दस है तो चंदर्वा पर भी द्रम्मान जो होगा वो दस केजी होगा जो द्रम्मान अगर प्रत्वी पर है वही द्रम्मान जो द्रम्मान जो के जिवर्था घूट्व गरसा बल जैसे परिशवी पर 60 नि्टन इंथा और उसको शोड़ा झाये तो ağa T पर उसका साट का एक बटा छटवा भाग बचेगा यानि कहने का मतलब यह है कि चंद्रमा पर दस न्यूटन बल जो है रह जाएगा गुत्त अगर्शा बल जो है दस न्यूटन रह जाएगा इसमें नेक्ट पॉइंट है भारत और अर्जेंटीना यानि भारत देश और अर्जेंटीना देश के बारे मताया जा रहा है कि जो लोग होते हैं वो सापेच जो एक दूसरे के उल्टे होते हैं अगर हम लोग देखें अर्जेंटीना के लोगों को तो वो उल्टे दिखेंग दोस्तों heading है ठंडा रेगिस्तान लेह अजब अनूठा ये इलाका जो है सूखा समसल और ठंडा रेगिस्तान हैं ठंडा रेगिस्तान बोलते हैं लद्दाग में बहुत ही कम बारिस होती है और बर्ब से ढखे पहाड और सूखा ठंडा मैदान हैं दोस्तों ठंडा रेगिस्तान जो है लद्दाक को का गया है लद्दाक जो है एक ठंडा रेगिस्तान है जहां पर वर्प से ढके पाड़ और सुखा ठंडा मैदान है जूले जूले यानि यानि जूले का अर्थ यहां दोस्तों जो है लद्दाक में जो है ले लद्दाक में स् स्वागत से लिया गया है यहां की भासा में जो मतलब होता है ऐसी जगह जहां बहुत कम लोग रहते हैं उसे चांग-ठांग कहते हैं पाकी वासा में ठीक है दो सकत्रों के बराबर गर्मी विलकुल नहीं यानि ये सौल होती है होती है, मोटी नहीं होती है, यह पश्मिना बनता है पहड़ी बख्रियों से, यह जो अज़ द्यक्री से क्म होता है। सर्दियों का आपमान है ह। यह सरदियों के जो खाल बहुत कम होता है। इनी माइनस 40 डिग्री संटिग्रेट तक चला जाता है। इतनी सर्दी से बचने के लिए बक्रियों के सरीर पर जो होते हैं बहुती बारीक और नरम बाल उग आते हैं। जो कर्मियों में ये कर्मिया आते आते जो हैं बाल ज़ड़ जाते हैं। और ये बाल इतने पतले होते हैं कि बकरी के च्छै बाल मिलाकर हमारे सर के जो एक बाल की मुटाई के बरावर होते हैं. इसलिए पश्मिना सालों को मसीनोदारा नहीं बुना जा सकता है. इनकी बुनाई जो है हाथों से करने के लिए खास बुनकर होते हैं. एक बुनकर जो है दोस्तों dopश्मिना साल त्यार होती है. तो ये दिदेखन रखेगा कि पश्मिना साल जो है कि कितनी स्वेटरों के बरावर घर में देती हैं तो छहे स्वेटर के बरावर गर्मी देती है और कितने घंटे में बनती है तो दोसो पचास घंटे में बनती है यह पाइंट ध्यान रखेगा और इसका स्क्रीन स्वाट भी ले लीजिए दोस्तों ये कहानी जो है एक सची कहानी है सोर मड़ी एक चमकता सितार एक गई लिश्टार के नाम से जाने हैं चमकते सितारे जो है 28 बहुत लगा स्कूल जो था एक नॉर्मल से राष्टे से हुगा जाता था लेकिन फिर भी ये जंगल में जाती दी और बच्चों को भी ले जाती थी वहां के जानवार पसपच्छी बेड़ पौदों के बारे में बताते हुए स्कूल में स्कूल में नोने दाख्चा लिए पढ़ने के लिए जो की घंगल के पास था इसकूल में स्कूल में ने खुब मेनत की और वहां से इसकूलर से वजीफा लेकर जिन्होंने बीए पास किया यह एक पहली लड़की थी पहली आजवासी लड़की थी जिन्होंने बीए पास किया था कॉलेज में उनकी जो पैशान है एक वास्वी दीदी से हुई जो पत्रकार थी के साथ लिए पूर्फ मणी ने इनके साथ मिल कर जो है जरकिंट जेंगल बचाव और जान वो रहा किया दोक्तों अगर पूशा जाया कि जरकिंट जेंगल बचाव का अंदोलन से त्किसनय लिए तो वास्वी दी नयृए और मिलकर किस ने किया तो सुर मड़ी और वास्वी दीने मिलकर किया, सुर मड़ी का एक साथी था मिर्ची, मिर्ची जो है तोता का नाम था, यहाँ ध्यान रखेगा, यहाँ से कुश्ठन कोचे गाए है, शूर मड़ी का जो सपना था वो अपने कुडुप कुडुप समात की पैचान बनाए और आधिवासी होने पर जो उसे मैसूस होता था गर्ब मैसूस होता था वा सभी गाउवालों को भी हो refresh यहनि एक जो proud महसूस होता था, उसे भी सभी गाउंवाले, उसे सभी गाउंवाले को भी वो गर्ब महसूस होई। सूर मड़ी का तोरांग, हेडिंग है दोस्तों, सूर मड़ी जो हैं जब 21 साल की थी तो उन्होंने वास्वी दी और कई अनलोगों के मदद के साथ एक केंद्र खुला। उसने इस जगे का नाम रखा तोरांग, तोरांग नाम रखा। कुड़ुक जो भासा है, कुड़ुक भासा में, कुड़ुक भासा में तोरांग का जो मतलब है अर्थ है जंगल, जंगल को बोलते हैं, जंगल को तोरांग बोलते हैं कुड़ुक भासा में, यह जहान रखिएगा, तोरांग में क्या हैं, कुड़ुक समाच और अनादवास संभाल कर रखा गया है गाने बजाने के लिए कई चीजें जैसे बाउसरी तरह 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 के डोल भी यहांपे रखेंगा हैं तो रांग का मतलग क्या होता है ये धिनकिकार कानून 2007 कानून जो है कानून यह आधवासीयों को जंगल पर उनका हग दिलाता है जंगल पर आदवासियों को जंगल पर उनका हग दिलाता है जो लोग जो हैं कम से कम 25 साल से जंगल में रह रहे हैं उनका वहां के जंगल और वहां पैदा होने वाली चीजों पर रहत है यहनी जंगल पर रहत है और जो चीज़े वहां पैदा होती है उस पर भी हख है उन्हें जंगल से अटाया नहीं जाएगा इस कानून कहता है जंगल अधकार कानून 27 के जंगल बचाने का काम भी जो है ग्राम सभा ही दोसरा पॉइंट है दोस्तों बुदियाम आई हैं बुदियाम आई कहती है कि जंगल तो हमारा साजा बैंक है ना तेरा ना मेरा इसका मतलब साजा बैंक का मतलब यह है जमीन के नीचे से हैं पानी अखनीज निकालना समुद्र में से मचली पगाड़ना पेट्रॉल का इस्तमाल करना सभी के साजे खर्याने से हैं यह पॉइंट इंपोर्टेंट है दोस्तों स्काइट्रीन ले लिजेगा क्थिस परिबार को खेति की कितनी जमीन मिलेगी उसके लिए के लोटरी डालें बढ़ती है सब लोगों को बारी बारी उस जमीन और इसमें साहमा सर की पड़की पैरे निकल आती है और वो तीन तीन जमीन मांग लेते हैं तो एक लोग बोते भाई ये तीन क्या है तो चामुई जो है नाम का बंदा है वो बताता है कि एक तीन बीज जो है हम जितनी जमीन पे बोलते हैं यानि एक टिन बेट जो है हम जितनी जमीन पर बोलते हैं उसे एक टिन जमीन बोलते हैं दोस्तों यह important point है इसका screen saw ले लिए दोस्तों heading है जो हम केती यहाँ पर जो है फसल काड़ने के बाद जो है जमीन को उस साल के लिए कुछ साल तक जो है आराम करने देते हैं या उसमें खेती नहीं करते हैं इस जगे जो बास या जंगल उख जाता है उसे उखारते नहीं है बल्कि बस गिराकर उसे जला देते हैं इस जमीन में खाद का काम करती है जब इस जमीन में खेती की बारी आती है तो जमीन को जोता भी नहीं जाता है जमीन को जोते नहीं है बस क्या करते हैं कि मिट्टी को हलके से हिलाया और बीच ठड़क देते हैं एक ही खेत में अलग-अलग तरह के बीच जैसे मकई सब्चियां मिट्च और चावल बोई जाते हैं असल के समय भी अंचाहे जो घास और पहुदे को उखारते नहीं है जब ताकि वह जमीन की मिट्टी में मिलिया है इससे क्या हो जाता है इससे भी जो जमीन जो होती है वो जाओ बन जाती है और यहां की जो मुख के फजल है दोस्तों वो जावल है दोस्तों फसल पकने पर गाउं में सबसे बड़ा तेवहार मनाते हैं यानि जब फसल पक जाती है यह लोग तेवहार मनाते हैं सबसे बड़ा तेवहार मनाते हैं और सब साथ में खाना पगाते हैं खाते हैं और मज़े भी करते हैं तेराओ नाच भी करते हैं दोस्तों जो मिजोरं का है वह एक वा और जो मौक दों पॉइंट मैंने हालाइट किये हैं इनको भी ध्यान कियेगा यह important point है और यहां से question बन जाबते हैं ठीक है दोस्तों तो आप question की चलते हैं और देखते हैं यह आप लोगों से कितने question बनते हैं कि दोस्तों पहला question है ब्रेल लिप की बारे में नीचे दिये कतनों का अध्याय करें और बताएं कौन से कतन सही है और पढ़ते हैं दोस्तों यह option है ब्रेल को मोटे काज़क पर विंदू उबरे विंदू बनाकर जो है लिखा जाता है यह option है यह लिप जो है आड विंदू प बनाई जाती है और डी ऑप्षन इसे उबरे विंदू उपर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है दोस्तों यह option में जो है काज़क पर जो है बिल्द उबरे विंदू बनाकर लिखा जाता है यह option तहीं है और जो आड विंदू है ब्रेली पर आधारित होती है जैसे कि मैंने हम लो बिल्दों पर हाथ फेर कर पढ़ा जाता है यानि a c d option जो है सई होगा तो इसका जो option नमबर a है a c d वो सई होगा नेक्ट कुश्चन लेते हैं दोस्तों दोस्तों question number two है ब्रेली प जो है मोटे कागट पर उबरे हुए बिंदू बने होते हैं यह लिप आधारित होती है यह इसका option number two होगा वो सई होगा यह 6 बिंदूं पर आधारित होती है ब्रेली पी next question लेते हैं दोस्तों question number three है भारत की आजादी से पहले मात्मा गांधी जी ने जिस दांडी के समुद्ध तर तक अपनी प्रसिद्य आत्रा की थी वह भारत के नीचे दिए गए किस राज में इस्तित है दोस्तों इसका option number two सही होगा यह गुजरात राज में इस्तित है नेक्ट question लेते हैं दोस्त होता है दोस्ते है जबकि सस्थान होता है दोस्तों नंबर में क्या अंतर है और सभी वाच्वी करण में नहीं बी आप्शन है वास्पी करण किसी भी ताप बान पर हो सकता है जब कि कुछन नहीं दोस्तो बी आप्शन सही होगा वास्पी करण जो होता है वो किसी भी ताप बान पर हो सकता है लेकिन जो कुछन होता है वो बनना एक निश्चित टंपरेचर पर होता है के दूस्तों यह भी option सःय को सब्सक्राइब होगा तो जब सताय का चेत्र पर जादा होता है तो व्हांगी करेल माल लगोर्था बाठकी कश्दा बार सब्सक्रिश कि रिखने बाठक थी कश्दाइब केंगा विएक होगा सब्सक्रिश केसी नियुक्त रिखनें है वो कम हो और तापमान यानि दोनों चीज़ें जब कम होंगी तो वास्पी करण जो है सबसे धीमा होगा फिर दोस्तों नेक्क कुश्चन लेते हैं कुश्चन नमर सेवन है दोस्तों रेत और नमक यानि इन मिस्राड को अलग करना है इनके लिए जो प्रिक्रियाओं के निम चार क्रमों में से किसका अपयोग किया जाए इसका जो ऑप्शन डी है वो सही होगा निस्यांदन निस्तारण वास्पाव नवस्ताधन निस्यांदन कर दान निस्तारण में किया होता है जब हम दोनों मिक्चर को रख देते हैं तो जो वेट होता है जो नीके बैठ जाता है और जो हलका होता हूँ उपमारा में क्या होता हOK यहे झसे क्या होकर हमारा नमख अलग हो और रेत अलग हो जाती है अफ साधर में दोस्तों क्या होता है नहीं से आलोग ने देखा होगा कि जब कभी भी आम लोग पानी भड़ते हैं तो उसमें क्या होता है बालु आ याती है ठीक है दोस्तों ये ओप्सन डी नमबर सही होगा नेक्ट कोश्चन लेते हैं कोश्चन नमबर 8 है दोस्तों पानी के साथ प्रयोग करते हुए जोती यह देखती है कि इस्टील की खाली कडोरी जो है पानी पर सायर रही है लेकिन एक खोटी जो कील है वो डोट जाती है इसे सकता है श्टील की कडोरी पर लगने वाला बल जो उसके भारПр की तुलना से जाधा होता है जबकि लोए की डोटील पर लगने वाल बल की उबस्तु जो है तेरहेगी एगर कम होता है तो वह क्या हो जाती ये डूबे जाती है कि दोस्तों नेक्ट कोश्च्चन लेते हैं कोश्चन नम्रं नाये यह लीकें से कौन अंतराश्च्च थी ऽ। च्पहत फशय परराप्त के नीखे दिय के?" पर बिचार करना है और इन कत्मों को देखना है और उसके बाद सही आंसर चोज करनाटक राज की है दोस्तों यह करनाटक राज की नहीं है और उसने अपने नाम बहुत से रिकॉर्ड बना है वह 130 किलोग्राम के भार को उठा सकती है यह जब वह 12 वर्स की थी तब इसे भार उठाने का अभ्यास करने लगी थी यानि एक नमबर जो आप्शन सही है कुछिण नमबर 11 है बहुत से किसान अतरिक धन कमाने के लिए करने का सबसे अच्छा समय है इसका ऑप्शन जो है डी नमबर ऑप्शन सही होगा अक्टूबर से दिसंबर का जो समय होता है वह मदमक्खी पालन करने के लिए सबसे अच्छा समय होता है ठीक है दोस्तों क्टूबर से दिसंबर तक मदमक्खी पालन के लिए सबसे अच्छा समय होता है यह जो ऑप्शन सही होगा लीकी के जो फूल होते है मदमक्ख्यों को लुबाते हैं C option है मदमक्षी पालने और उनके द्वारा उत्पादी साहत का बंडारा करने के लिए बक्सों की जरूरत होती है यह भी सही है दोस्तों C option भी सही है D option देखते हैं दोस्तों मदमक्षी के लिए मेठा गोल बनाने के लिए चेनी करीदी जाती है और यानि यह जो option B, C, D जो है तीनों सही है तो इसमें देखते हैं दोस्तों यह तीसरा नमर सही होगा B, C and D option ठीक है दोस्तों next question लेते हैं Question number 13 है दोस्तों नीचे दिये गए नगरों में से किस एक को रेट के पहाड यह रेट के टीले का जाता है वह कहां पा जाते हैं तो इसका option number A है दोस्तों आबू धावी में जो है रेट के टीले पाए जाते हैं और यहां पे जो होती है अलग-अलग color में पाई जाती है क्यों यहां की जो मुद्रा है उसको धिनार कहते हैं दोस्तों यहां आबू धावी की जो मुद्रा होती है वो दिरहम होती है यह option गलत है यानि A, B, C जो option होगा वो सही होगा यानि option number 4 जो है वो बिल्कुस सही है ठीक है दोस्तों next question question number 15 है दोस्तों काच के जार तो था बोतलों को उनमें अचार बने से पहले सूर की दोब में अच्छी तरह से सुखाया जाता है ऐसा क्यों किया जाता है दोस्तों वह ऐसा इसलिए किया जाता है ताकि उसमें जो अचार भरा जाया तो उसमें फकुन ना लगे और उसकी नमी पूर्ता jeste हो जाया ठीक है दोस्तों तो नमी को पूर्ता हटाने के लिए बोतलों को जो है अचार वाली बोतलों को सूर की रोश्मी में में अच्छी तरह सुखाए दाता है दोस्तोंOh then लोह तत्त जो होता है कि प्रिचोर मातरा पाय जाती है या आयरन तत्त की जो है मातरा प्रिचोर पाय जाती है देखते हैं दोस्तों तो आखोब्स अपलक आलू एलीओक्सन है आवला पालक और गुड में जो है दोस्तों वो लोग तत्की प्रिच्वर मात्रा पाई जाती है ठीक है दोस्तों कुश्चन नमर 17 है रीना आम पसंद करती है और वह इन्हें जाड़े के लिए संदच्छित करना जाती है इन में से कौन सा तरीका जो है सरनच्छड के लिए सबसे सरवादी को प्युक्त होगा है दोस्तों आम से क्या बना जाता अचार और आम पापड़ दोस्तों ये डियॉप्शन नमर जो होगा सही होगा दोस्तों नेक्ट कुश्चन कुश्चन नमर 18 है दोस्तों निदान के बाद कोई भी डॉक्टर जो है रोगी करता है कि लिए डांबर सौर्टों ओधर को और दोस्तों या खाना responsibility, और और मतौन जाना है जैसे की पालक और गुर्ड यह जो है आइरन की कमी को जो है दोर करता है ठीक है दोस्तों नेक्स कोश्चन लेते हैं कोश्चन नमर 19 है दोस्तों कोई डॉक्टर जो है एक मरेज को खाने के लिए कुछ दवायां लिखता है और साथ ही बताता है कि गूड आवला और अरी पत्यदार सब्दियों जो है जरूर खाने का सुझाव देता है यह मरेज किस रोग से पेडित है दोस्तों यह जो है मरेज है वो अनीमिया रोग से पेडित होती है क्योंकि जब गूड आवला और अरी पत्यदार सब्दियों खाने के लिए कह रहा है यानि उसके अंदर है हेमोगलोविन की कमी है और हेमोगलोविन से अनीमिया नामक एक रोग होता है तिके दोस्तों नेक्ट कॉश्चन लेते हैं क कॉश्चन नमबर 20 है दोस्तों उस वेग्यानिक का क्या नाम है जिसने स्वर्प्रसम मच्छर के पेड़ के अंदर ताग जा की और यह सिद्ध किया कि मलेरिया जो है मच्छर से फैलता है तो इस अनुस अंदान के लिए उससे 1902 में जो है चिटिस्ता के शेतर में नोबल प हम बदाया कि जो है मलेरिया मच्छर से फैलता है ठीक है दोस्तों नेक्ट कुश्चन लेते हैं कुश्चन नमर्ट 21 है दोस्तों रजट ने अपने मित्र से कहा मैं नहीं खे सकता है क्योंकि मुझे बुखार है और कब-कभी बुखार सिर्दाद आज में पसीना आने की ठेक पस्तों में से इसका जो आप्सं नमर्ट है वह सही होगा नेक्ट कुश्चन लेते हैं दोस्तों कुश्चन नमर्ट 23 है उच्छ जयर यानि तेज बुखार के साथ कपकपीश जिसका उप्चार जो है सिंकोना बेड की चाहाद से मलेरिया रोग है दोस्तों यह जो question है हाली में आया हुआ है और मच्छर से related दोस्तों question continue बन रहे हैं तो ध्यान रखिएगा यह important points है इसको बिल्कुल आपके mind में होना ही चाहिए कौन सारो किस से हो रहा है किस मच्छर की काटने से हो रहा है ठीक है दोस्तों next question लेते हैं मैं कौन से सब्समूव आपस में निक्ती रूपस से संब्दित हैं दोस्तों question number 24 का जो answer होगा वह और दोस्तों नेक्ट question लेते हैं दोसो, question number 25 है, मीरा और दिप्या, तोटी ललकिया हैं, ये मीरा जो है, समोसे, कटलेट और डवल डोटी खाना पसंद करती हैं, जब कि दिप्या नाम की लड़की है, वो ऐसा पसंद करती है, जिसमें लोहत अप्थ की कमी होती है, यानि आरेन की कमी होती है, मीरा और दिप्या कौन सी बीमारियां जो हो सकती है, क्रमसा बताई है, दोसो, समोसा, कटलेट और डवल डोटी खाने से मोटापा बड़ेगा, और जब लोहत अप्थ की कमी होगी, तो उससे क्या होगा, अनिमिया रोग हो जाएगा, तो इसका जो option number B है, वो सही होगा, मोटापा और अनिमिय है, next question लेते हैं, question number 26 है दोसो, अंजली की सैली जो है, दातों में 6 से बचने के लिए, जो है, चार तरीके बताती है, इन में से कौन से तरीके सही है, उन तरीकों को चूस करना है, और सही अंसर का जो है, जावत दिन है, तो यह option है, कि जो अंजली है, वो दिन में दो बार ब ब्रेसलेट पहणने है, ऐसा कोई जरूरी नहीं होता है, कि ब्रेसलेट पहणने से दातों का अच्छे है, वो सही हो जाता है, ठीके ना, दोस्तों, तो यह option जो है, ऑप्शन सी है, मिठाई, चॉकलेट और कारवन डायोकसाइड, जो है, युक्त पधार्थ ना लिए, यह युक्त पधार्थ भी ना लिए, यह option सी होगा, इससे क्या होगा, जो कि दातों में केड़े लगते हैं, उससे वो बच जाईए, बडी नमबर है, कि हर खाने के बाद जो है, कुल्ला करें, उससे कुल्ला करना चाहिए, ठीके दोस्तों, तो यह भी सही option है, ACT, जो है option, यह ह है, इसको दोस्तों इन्होंने इज़र-ज़र कर दिया, आपके हम लोग confused हो जाती है, तो इसका जो option है, वो A नमबर सही होगा, दोफ्तों, C, D, A, ठीके दोस्तों, next question लेते हैं, दोस्तों, question number 27 है, आरती एक कोश्टर पर एक बीमारी की लोक्त हम से समधी निम्सभदानिया पड़ती है, A option है, अपने आसपास पानी को जमाना होने दे, B option है, पानी के परचनों, कूलर और टंकियों को साब रखें, C option है, यदि जगों पर पानी फेक्टा हो जाता है, तो तेल का छिड़काओ करें, और D option है, स्वेम के बचाओ के लिए जानी का प्रोफ्तों, अगर आपने ठियोरी पड़ी होगी सही से, तो ये option बिल्कुल आप कर पा रहे होंगे, और बिल्कुल सही करेंगे, तो इसका जो option है, दोस्तों, कोन नमर सही होगा, डेंगो और जापानी मच्टा जो एक से बचने के लिए जो है, दोस्तों, ये सब सावधानिया, जो है, बीमार सही होगा, तेल जो है, ऑक्सीजन की आपूरती को काट देता है, जिससे क्या होता है, मच्छनों का पजनन हम जाता है, ठीक है दोस्तों, नेक्स कुश्चन नमर 30 है, माउंट अबरेक्ट के बारे में सही कतन चुनी है, तो ये जम्मू और कस्मीर का भाग है, इसकी चोटी क जो चाई है, नमा सी सो मीटर है, तो ऑप्सन नमर 60 है, ठीक है, तो जो जो ब्हूप्सन नमर 60 है, नेक्स कोश्चन नमर 32 है, तरोड भारत संग नामक समू संबंधीत है, ये अबसन है पुराனी जो दढ़की दाई ने जो है इसको तरुदाय संग समों की स्थाधना जी ती जिसका जो उद्धेश्ता की पुरानी जीहिलों को पुना निर्माण किया जाए ठीक है तो नेक्ट कुस्टन नमर 33 है दो तो नीचे दिये गए कर्टब्यों और उत्तर दाय तो काध्यन करके बता है अने लोग जो होते हैं उनकी जो है सामान उठाने में मदद करना चाहिए यह टीम लीडर का दायूत होता है यह पूरे गूर्प में आँगे चलना ताकि गूरूप पीछे पीछे चले यह ऑप्शन गलत है दो तो गूरूप को आँगे चलने दिया जाता है और टीम साथी के बीमार होने पर उसका ध्यान रखना और उसके सब के लिए खाने पीने का इंतजाम करना है और पांच नंबर है रुकने और अराम करने की लिए अच्छी जगेड होना यह भी सही है दो थो यहनी एट और फाइल ऑप्सन नंबर जो है चार वो सही होगा अगर दोस्तों आप ने तृरी पड़ी होगी तो यह आपसे कुश्चन इजी वेयुर कांसे हो हो और हमारे घरो में निलिंखिस सही कतान है दोस्तों कासा जो होता है वो ताबे यानि कौफर और तिन से मिलकर बनाने होता है तो यह डी आप्शन सही होगा यह ताबे और तिन का जो है जिसरण है ठीक है दोस्तों नहीं कुश्चिन नमर्ट 35 वे ग्रामिट चित्रों में गाय के गोवरों से जोपड़ी की दीवारों और फर्सों को लीपा जाता है उन्हें आप्शन है श्चिकना और Hobert Bak withdrawal गश्चा बनाएं के लिए लिए और सी जो है फर्स को प्राकरतिक रंग देने के लिए ब्रेवरों में दोर रकने लिए गाय के गोवर टैका जोबड़ी की दिवारों और फर्सों को को लीप पा जाता है ठीक है दोस्तों नेक्ट ओस्चिन थाहिं है दोक्तों किसी प्र professions बनें आप बिल्कुल से कर के सब्सक्रासर लो streποCe और सौर्ड की बात ये करते हैं जलते हैं दुख्षों नहीं कामड़ा लोगे चांजी और सौर्ड की तरह है बी ऑप्षन है काहसे को तामा और टिंग से पिखला कर सायार किया जाता है ये सब्सक्राइब सही नमबर Estado एारेम्स तरह होड़िक जाने के अगयर तरह होड़ियमना सब्सक्राइब कि तुर्णा कि ये सब्सक्राइब तो ये यह उडरिये बृत होगा बी और सी पर ओक्ष में वह मालेरिया की पैचान होती है में मलेरिया पर जीवी पाया जाता है तो उसमें क्या होता है मलेरिया जो हैं गोड़ पाया जाती है ठीक है दोस्तों नेक्ट कुस्षिन नमबर 40 है प्रिस्पी गोल है वास्तों में प्रिसपी पर उपर नीचे कुछ नहीं होता है क्यवाद सापेच होता है हम भारत के लोग जो है खालिक्ताने के लोगों के सापेच उल्टे हो सकते हैं प्रफिश्टक साल करेंडा का रहा शहरोगे। क्या हैं फाल्पियों स्था विलुसा के बरावर trait ऍप係लों prisons क्योंद मैं को dot com सार छीज नशी टराण गंट के ब्रावर गर्मतिे तर्डा एक सार्ण को भुणने के लिए 10 फालिस्टान udah घंट alarm अगर ऑने पड़ी होगी को आसानी से कर पा रहे हुए इसका option नमबर ए है च्छे सोट्रों च्छे साधा सोट्रों और 250 गंटे का समय लगता है पस्मिना सौल बनाने के लिए ठीक है दोस्तों नेक्ट नमबर 42 है दोस्तों खालिस्ताने के लिए मचलीगर या उक्वेडियम हवा वाला पंप रखा जात है क्यों रखा जाता है यह option है दोस्तों जली पौदों वह अधिक कारवन डियॉक्साइड उपलप्ज कराने के लिए यह option है अधिक oxygen को पानी में घुलने दिना है दोस्तों बी आपस्ट सही होगा इसमें क्या होता है वह क्या करता है तुलबडिय में बनाता है इससे क्या ह होता है जो अधिक oxygen क्या हो सके पानी में घुल सके ठीक है दोस्तों next question लेते हैं दोस्तों question no.43 है जब मचली को पहले से उबले लेकिन कमरे के ताप मन पर ठंडे किये गये पानी से भरे aquarium में डाला जाता है तो वह मर जाती है इसलिए होता है क्योंकि मचली पर गर या aquarium का जो question है खनीज रहे दोस्तों क्या होता है जब किसी भी पानी को boil कर देते हैं तो वह क्या होता है खनीज रहीत हो जाते हैं यानि उसके लोग पोसक तो थोते हैं वह नश्ट हो जाते हैं ठीक है दोस्तों तो option no.C सही होगा question no.44 है एक पुरूस जिसका जो रख्थ है रख्थ सम्हों जो है blood group O है और एक जो है रख्थ सम्हों वाली इस्तरी से राजी करता है उसके पहले बच्चे की जो रख्थ सम्हों होगा blood group O होने की संभावना होगी कितनी संभावना होगी है होगी तो यह option है 50% दोस्तों 50% जो होती है वह बच्चा पैदा होगा वह blood group बाला जो पैदा होगा जिसकी सम्हावना जो है 50% होगा ठीक है दोस्तों next question लेते question number 45 है कौन सा चांद की सत्य की विशिष्थाओं के लिए जो है विशिष्थाओं के बारे में सबसे अच्छा वरण करता है दोस्तों इसका जो option होगा B number से होगा कि पानी नहीं है वहाँ पे गहरे गटे हैं और उचे-उचे पहाड़ भी है ठीक है दोस्तों यह भी option से से उसे तेज खांसी आ रही है और इसका कारण क्या हो सकता है यह option है इंधन के जलने से उत्पादित carbon monodioxide जो उसके स्वसन नली में जमा हो गई होगी है दोस्तों यह नंबर सही होगा क्योंगी जब भी इंधन जो प्रियोग किये जाएंगे तो उससे क्या होती carbon monodioxide जो ह हो जाती है ठीक है दोस्तों तो यह option जो होगा वो मिल्कुछ सही होगा next question लेते हैं दोस्तों question number 47 है एक व्यक्ति का द्रम मान जो है प्रित्वी पर 72 kg है और चंद्रवा की सतय पर गी का जो मान है एक बड़ अच्छा है और चंद्रवा पर व्यक्ति का द्रम मान जो है क्या ह दोस्तों ध्यान अखिएगा यह question मत गलत करके आईएगा यहां पोझ रहा है व्यक्ति का द्रम मान और व्यक्ति का द्रम मान जो हो प्रित्वी हो चाह चंद्रवा सभी जगए जो है समान रहता है ठीक है दोस्तों तो बादर किलोग्राम आंसर होगा इसका c number option सही होगा दोस्तों, question number 48 है, जब किसी वस्त को प्रत्वी से चंद्रमा पर ले जाया जाता है, तो उसका भार क्या होगा? दोस्तों उसका भार घड जाएगा यानि जब हम किसी भी विश्ट को प्रत्वी से अगर चंद्रमा पर ले जाते हैं क्योंकि वहां पर जो भार होगा वह एक बट अच्छा होगा यानि प्रत्वी अगर 60 Newton है तो वहां पर 60 Newton का एक बट अच्छा है यानि 10 Newton बल जो है द्रम मान जो है द्रम मान जो है चंद्रमा की सत्य पर 10 किलोग्राम है दोस्तों प्रत्वी पर G का मान होता है गुत्त्व तरड का मान जो होता है 9.8 होता है और बहार पूच रहा है तो बहार-बहार M into G होता है यानि 9.8 का अगर हम गोड़ा कर देंगे 10 में तो 19 Newton जो है मेत कुछन लेते हैं ब्हारत मैं थंडे रेखिस्तान मांसुन से प्रभावित क्यों नहीं होते हैं किसी वश्ट का जो द्रब माने वो क्या होगा द्रब मान में रावर होता है अगर 15 का मल्टिपल 3 से करेंगे तो 45 ग्राम आंसर जो होगा वो नैको नमर 52 है तो हमारे देश में नेल लिखी तीटानों में से कौन सा ठंडा रेगिस्तान है दोस्तों इसका जो आप्षन वहगा भी होगा लद्दाग जो है निग्सान को फेंडा रेगिस्तान कहते हैं ठीके दोस्तों नमर 53 है भारत के किस खेद्र में इस्तांद रिए खे जो है इतांति खेती करने का रिवाज है मिजोरम भी जो है दोस्तों वो उत्री पूर्वी खेत्र में ही पड़ता है तो नेक्ट कोश्चिन लेते हैं कोश्चन नमर फिप्टी फोर है वो जेंगल के लोगों आदिवासी की खेती के लिए जमिन जो है ग्राम सवा पंचाहत वर यानि कोई किसान जो है जब किसी भी भूम पर एक टिन विज बोता है तो वो एक टिन कहलाता है ठीक है दोस्तों नेक्ट कोशन लेते हैं कोशन नमबर 55 वे दोस्तों जूम केती में अपनाई जाने वाली पत्यती के वीशे में नीचे गया गजनों पर विचार कीजिए यह ऑफ्चन है एक हसल प्राप्त करने के बाद जमिन को कुछ साल तक हैसे ही ठोड़ देते हैं आपसे सभी होगा बी ओफ्सन्द ओप्सन जोएं में ऐसकी तरह है काम कदेशना कि इसका प्रियुक्ष husbands जाता है, जब इस जमीन में ख्यमें के बारी आती है, तो B फिर टा Shape ऑला कर दो है, मिटी को हलके से इला कर इसे निवी खडग देशी है जुब दोस्टो तो A ऑप्सों सही होगा यानि को नमर आप्स제 है Only A ठीक है दोस्तों नेक्स कोश्चन लेता है नीचे दिये गए खेती के विबरन में पढ़िए डंका की पहचान कीजिए कि यह जो फसल है कि फिकार की है यह राग जो है भूमी को अरवर बनाती है जब यह भूमी जो है के लिए तयार हो जाती है उसे हलका सा खोदा जाता है भूमी को जोता नहीं जाता है उस पर बीच रख दिये जाते हैं तो यह जो ऑप्शन होगा दोफ्तों कोशन नमबर 57 है मिजोरा में कि जाने वाली जोम केती के विशे में नेमलिकित कथनों कात्यान करना है और बताना है कौन सा उप्शन इन में से तो देखते हैं दोस्तों एक फदल को काटने के बाद भूम को कुछ वर्सों तक खुला चोड़ देते हैं यह उप्शन जो है द मैं और अबनसे prediction है कि दूष्ट्तों नहीं की जाती है बलकि कि जम्हीं कि रखता है को जमीन को क्या होता है मिट्टी कोगें की मिट्टी होति है उसको खलके से इलाकर से दिया जाता है गहरी उताई नहीं कि जाती इसलिए ओप्सण गुलाद है दी आपको नि Earn ce केज में तीन-चार भिन-भिन प्रिकार की फसले उगाए जाती है यह बहुत है जो है जो कि जो भी गास को फ़र्जी टाइप की उगती है उसको क्या करते हैं गिरा कर जला दिया जाता जो की खात के रूब में प्रियोग की जाती है तो इसका जो आप्सटन होगा A, B, D, यानि option number 2 जो होगा, वो सही होगा, ठीक है दोस्तों, next question, question number 58 है कुड़कबासा है, तो कुड़कबासा दोस्तों जो है, जारकंटी है, B number option सही होगा, next question लेते हैं दोस्तों, question number 59 है किसके नितरुत में चिपको अंदोलन को बल मिला, तो इसका जो option number D है, वो सही होगा सुन्दरलाल बहुगड़ा के नितरुत में जो है चिपको अंदोलन को बल मिला, किके दोस्तों, next question लेते हैं, दोस्तों, question number 60 है जो वेक्टी जंगल में कम से कम 25 वर्थों से रह रहे हैं, उनका उस जंगल में भूमी पर, जो और उसमें पैदा होने वाली वर्थों पर भी अधिकार है, या जनादेश किसके दोरा किया गया है तो ये जनादेश जो है दोस्तों जंगल अधिकार अधिकार अधिम 27 दोरा किया गया है, इसका जो option number B है वो सही होगा ठीक है दोस्तों, next question लेते हैं question number 61 है मिजो भासा है, कहां की है मिजो भासा, मिजो भासा जो है मिजो रंग की है, option number C सही होगा, दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया हो, तो like, subscribe करना ना भूलें, और दोस्तों साथ ही साथ कियें दोस्तों को, इस वीडियो की जरूरत है, उनको भी share करिए दोस्तों, जल्दी ही मिलेंगे next वीडियो में जय हिन, जय भारत